बम भोले शंकर। वैसे तो अक्सर मैं आप लोगों के साथ रेसिपी ही शेयर करती हूँ, लेकिन आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ख़ास, जो किसी भी शिव भक्त के लिए सबसे प्रिय चीज़ होती है, वो शेयर करने वाली हूँ। मेरे हाथ में एक पार्सल है और ये पार्सल मुझे मिला है मध्य प्रदेश से। कुछ दिन पहले मैंने इसे ऑर्डर किया था और इसे मेरे पास आने में दस दिन का समय लगा है। और इस पार्सल में है Narmadeshwar Shivling, जिसकी महिमा शायद आप लोगों को पता होगी। ये नर्मदा नदी के जल प्रवाह से प्राप्त किया जाता है और अपने प्राकृतिक रूप में ही इसे पूजा जाता है। यानी कि जिस तरीके से इसे नर्मदा नदी के जल से निकाला जाता है, उसी रूप में आप इसे घर में स्थापित करके इसकी पूजा कर सकते हैं। इस शिवलिंग की प्राण प्रतिष्ठा करने की आवश्यकता नहीं पड़ती, क्योंकि ये स्वयंभू होते हैं और प्राण प्रतिष्ठित होते हैं। तो जो शिवलिंग आप देख रहे हैं, इसे बस पॉलिश करके चमकाया गया है, इसमें कोई रंग नहीं भरा गया है। ये इसी तरीके से नर्मदा नदी के जल से मिला था। इसकी जो जलधारी है वो भी नर्मदा नदी के पत्थर से ही तैयार की गई है और ये जो नंदी भगवान है वो भी नर्मदा नदी के पत्थर से तराश कर बनाए गए हैं। यही शिवलिंग मुझे अपने मंदिर पर पूजा करने के लिए चाहिए थी, क्योंकि मेरे मायके में भी Narmadeshwar Shivling ही स्थापित हैं, जिनकी हमने शादी करवाई थी माता पार्वती से और अपनी शादी होने से पहले तक मैं उनकी ही पूजा करती थी। मेरी ऐसी इच्छा थी कि जब मैं महाकाल भगवान के दर्शन करने के लिए जाऊंगी तब मैं वहां से Narmadeshwar Shivling लेती आऊँगी, पर महादेव को हमारे घर में आने की बहुत जल्दी थी। वैसे भी भक्त अपने भगवान को नहीं, भगवान अपने भक्त को चुनते हैं। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि मैं जीते जी Narmadeshwar Shivling की पूजा कर पा रही हूँ। ये शिवलिंग मुझे कैसे प्राप्त हुआ और ये मुझे कहाँ से मिला, कैसे मैंने इसका ऑर्डर दिया, ये सब मैं आपको अब बताती हूँ। इंस्टाग्राम पर मुझे एक पेज दिखा श्याम केवट के नाम से। मैंने उस प्रोफाइल पर क्लिक किया तो मुझे पता चला ये बड़ी तादाद में शिवलिंग को आप तक पहुंचाने का काम करते हैं। तो मैंने इनसे संपर्क किया और इनसे बात की। भाई साहब इतने सहयोगी थे कि इन्होंने हमें वीडियो कॉल किया और अपनी शॉप दिखाई। शॉप पर हज़ारों हज़ारों शिवलिंग रखे हुए थे, जलधारी और बहुत सारी मूर्तियां भी थी नंदी भगवान की, माता पार्वती, गणेश जी की। जो लोग मंदिर में भी स्थापना करना चाहते हैं शिवलिंग की, ये उन्हें भी सप्लाई करते हैं। तो मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि हमें एक छोटा सा शिवलिंग दिखाएं। तो भाई साहब ने हमें बहुत सारे शिवलिंग दिखाए, जिनमें से ये केसरी तिलक वाले शिव जी हमें पसंद आए और हमने इसका ऑर्डर तुरंत ही साथ ही साथ दे दिया। भाई साहब बहुत ही सहयोगी थे, इन्होंने सारी डिटेल्स हमसे पूछ ली थी और अपनी भी सारी डिटेल्स बता दी थी और बिना किसी दिक्कत के ये शिवलिंग दस दिन के अंदर हमारे पास पहुंच गया।
यदि आप लोग भी ऐसा ही Narmadeshwar Shivling अपने घर में या मंदिर में स्थापित करना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट करें। मैं आप लोगों से इस शिवलिंग को परचेज़ करने की सारी डिटेल्स शेयर करूंगी और पूरी जानकारी आपको प्रोवाइड कराऊंगी ताकि ये शिवलिंग आप तक भी पहुंच पाए। आप भारत के किसी भी कोने में रहते हैं आपको ये शिवलिंग मिल जाएगा। इवन आप भारत के बाहर भी रहते हैं, नेपाल में या कहीं और, तो भी ये शिवलिंग आप तक पहुंच जाएगा। तो आज दिन सोमवार है और मुझे सुबह ही पता चल गया था कि शिवलिंग मुझे प्राप्त हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर शिव जी का अभिषेक किया है गंगा जल और दूध से। सुबह हमारे घर गाय का दूध आता है तो मैंने उसे थोड़ा सा रख दिया था। बिल्व का पत्र भी मुझे अपने घर से ही मिल जाता है क्योंकि मैंने इसका छोटा सा पौधा अपनी छत पर लगा रखा है। तो ये थी आज की छोटी सी वीडियो जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अगर आप भी चाहते हैं ऐसा शिवलिंग अपने घर पे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं फिर मिलती हूँ आपको एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और मेरी वीडियोस देखते रहिए। बम भोले शंकर।